तो सुबह उठते ही जैसे ही बाहर निकले तो सामने पहाड़ों का माहौल कुछ ऐसा हो रखा है। आसमान में काले घने बादल चारों तरफ से लगे हुए हैं और धूप का तो आज नामो निशान ही नहीं है। बाकी आज का मौसम काफ़ी सर्द भरा और ठंडा ठंडा हो रखा है सुबह से ही। वैसे तो कल रात से ही बारिश आने पे लगी हुई है, अभी थोड़ा बहुत बारिश रुकी हुई है। और दूसरी तरफ से देखिए ये कोहरा इतनी तेज़ी से ऊपर को लगते जा रहा है। कोहरा आज इतना घना लगा हुआ है कि आसपास के कोई भी गांव क्लियर नहीं दिखाई दे रहे हैं। तो चलिए जी, इसी के साथ आज के वीडियो की शुरुआत भी कर देते हैं। आप सभी को मेरा प्यार भरा नमस्ते। मेरा नाम है ज्योति नेगी और स्वागत है आप सभी का देवभूमि उत्तराखंड के इन खूबसूरत से ऊंचे ऊंचे हरे भरे सुंदर सुंदर पहाड़ों से। सुबह के अभी नौ बजकर पैंतीस मिनट हो रहे हैं। आज के खूबसूरत से दिन की शुरुआत कोहरे की इस बढ़ती हुई धुंध के साथ हो चुकी है। आज जैसे सुबह से ही बारिश हो रही थी, अभी थोड़ा बहुत बारिश रुकी हुई है, इस वजह से अभी देखिए कोहरा इतनी तेज़ी से लगते जा रहा है कि आसपास की कोई भी पहाड़ी और गांव कहीं भी दिखाई नहीं दे रहा है। बाकी आज तो धूप लगेगी नहीं ऐसा लग रहा है, लेकिन कोई पता नहीं लग भी सकती है नहीं भी लग सकती है। जैसे जैसे गर्मियों का सीज़न आ रहा है हमारे पहाड़ों में वैसी वैसी तेज़ बारिश, बर्फ़बारी और ठंड बढ़ती जा रही है। पता नहीं क्या हो रहा है इस साल क्लाइमेट को भी। बाकी मैंने देखिए पूरा टोपी, स्कार्फ, जैकेट सब पहन रखा है। वैसे तो बंद कर दिए थे लेकिन आज फिर से निकाल दिया है। तो अभी नौ बजकर पैंतीस मिनट हो गया, हमारा लंच करने का टाइम भी हो गया है। सुबह माँ ने लंच बना के भी तैयार कर दिया था। आज तो दिन भर चूल्हे वाले रसोई घर में आग जलती रहेगी क्योंकि ठंडा जो हो रखा है। चूल्हे वाले रसोई घर का बड़ा आनंद होता है हमारे पहाड़ों में। एक तो आग सेकने के काम आता है, दूसरा खाना भी उसी में बन जाता है। दो काम ना एक ही साथ हो जाते हैं। नीचे इस तेज पत्ते के पेड़ पे बारहमासी छीमी की बेल गई हुई थी और इस बेल पे काफ़ी सारी छेमियाँ लगी हुई थी। हमने इन्हें सब्जी बनाने के लिए टाइम से नहीं तोड़ा तो ये देखिए बेल पे ही ऐसे सूख गई हैं। अब ये किसी भी काम की नहीं है, ना ही इनकी दाल बनती है और ना ही इनका साग बनेगा, लेकिन ये बीज बोने के काम आ जाएंगे अगले साल के। बाकी इनकी सब्जी काफ़ी पौष्टिक और स्वादिष्ट होती है और हमारे पहाड़ों में बारह महीने ये फलियां खिलती रहती हैं बेल पे। बाकी अभी का सामने का नज़ारा देखिए, काफ़ी खूबसूरत सा हो रखा है। कोहरा तो लगा हुआ है लेकिन थोड़ा बहुत कोहरा छटने के बाद हरी भरी ऊंची ऊंची पहाड़ियाँ नज़र आने लग गई है। और दीवा की तरफ से देखिए बिल्कुल कुछ भी नहीं दिखाई दे रहा, भयंकर कोहरा लग रहा है। बाकी बारिश होने के बाद गेहूं के हरे भरे खेत काफ़ी सुंदर नज़र आ रहे हैं। और देखिए आजकल गेहूं भी बड़े बड़े हो गए हैं खेतों में। हमारे घर से लेके हमारी गौशाला तक लोग के गेहूं के गेहूं के खेत नज़र आ रहे होंगे। और हमारे घर के बच्चे देखिए सुबह सुबह नीचे छत पे खेलने पे लगे हुए हैं। इनके लिए कोई ठंड नहीं है भाई, खेलते ही रहते हैं। अंशिका को तो डांस सूझ रहा है। अंशिका क्या कर रही?
आज इतनी ज़्यादा ठंड बढ़ गई है तो मुंह से देखिए <laughs> भाप निकल रही है अंशु के भी, मेरे भी और अंशिका के भी। <laughs> अंशु अभी यहाँ छत पे फिसल गया था, उसके पैर पे लगी। कहाँ पे लगी? सिर पे? <laughs> सिर पे लग गए मेरे। अब कर लेंगे सुबह का टेस्टी और गर्मा गर्म ब्रेकफास्ट। आज के ब्रेकफास्ट में माँ ने बनाया है आलू चने गोभी की मिक्स सब्जी और आज तो बहुत दिनों बाद मक्खन भी बना रखा है। साथ में मंडवे और गेहूं की मिक्स रोटियां और ये थोड़ी सी मैगी भी। तो चलिए जी, आज तो मज़ा आ जाएगा ब्रेकफास्ट करने में। आज मम्मी सुबह से ही यहाँ लकड़ी वाले चूल्हे पे मस्त से आग सेकने पे लगी है। मौसम बाहर ठंडा ठंडा हो रखा है और बारिश भी अभी तेज आने पे लगी हुई है। तो माँ इस ठंड वाले मौसम में यहाँ चूल्हे पे मस्त से आग सेक रही है। बाकी पापा जी और ने दिन का खाना भी बना के तैयार कर दिया है। सामने वाले कुकर में चावल बना रखे हैं और ये देखिए आज किस चीज़ की दाल बनी है, देखते हैं। तो आज भी आलू चना क्या क्या मिक्स कर रखा है, पता नहीं क्या क्या दाल बना रखी है आज, पता ही नहीं लग रहा है इस दाल का। बाकी शोमू अपनी दादी के आने के पास चुप हो गई। शोमू है ना शोमू, और धुआं लग गया था। क्या हुआ शोमू को? क्या हुआ? आ हंसी हंसी आ रही है। और आज तो शोमू को भी जुकाम लग गया है। और कल से ना हमारी सृष्टि की तबीयत भी खराब हो रही है। सृष्टि को नमूने की शिकायत आ गई। इसने परसों नलाई भी की और ठंडा भात भी खाया, उसको बुखार आ गया है ना। हालत खराब हो गई उसकी, दो ही दिन में ऐसी हो गई कमजोर सी। अब बाकी आज हमारे अयाश ने तो सुबह से मुंह भी नहीं धो रखा। मुंह धुलना है?
नहीं।
नहीं क्यों?
रोटी खाई?
रोटी खा ली, मुंह नहीं धुला, ब्रश नहीं किया, कुछ नहीं।
रोटी कितनी रोटी खाई?
तो शोमू की मम्मी तो पता नहीं कहाँ चली गई सुबह सुबह, और शोमू इतनी तेज तेज रो रही थी। इसके लिए ना दूध बनाना पड़ेगा। ये देखिए हाथ खा रही है शोमू। और यहाँ अंदर चूल्हे वाले रसोई घर में काफी धुआं लग रहा है। सामने वाले दरवाजे से भी इतनी तेज हवाएं अंदर को आ रही है और यहाँ खिड़की से भी धुआं पूरा अंदर ही घूमने पे लगा हुआ है, है ना। और शोमू की आंखों में आंसू आ रहे हैं इस धुएं से। बाहर इतना ठंडा हो रहा है और इस ठंड भरे मौसम में गर्मा गर्म गुड़ वाली चाय मिल जाए पीने को तो बात ही कुछ और होती है। गुड़ वाली चाय इस मौसम में गर्म भी होती है। तो चलिए अब चाय पी लेते हैं। और माँ ने सोमू को दूध पिला दिया है, अब चुप हो गई है सोमू, नहीं तो रोने पे लगी थी। ए, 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 ए।
दिन का टेस्टी टेस्टी लंच करने के बाद अभी मेरी और माँ की तैयारी हो रही है गौशाला जाने की। अभी साढ़े बारह बज गए हैं, गाय भैंसों को पानी पिलाने का टाइम भी हो गया है। साथ में यहाँ गौशाला में हमारी मुर्गियाँ भी रहती है तो उनको भी दाना देना है। इसी के साथ हम लोग अपनी गौशाला में भी पहुँच गए हैं। यहाँ देखिए गुठियार में हमने गोबर सुखाने के लिए डाल रखा था, इसे हमने इकट्ठा नहीं किया तो बारिश होने के बाद ये सारा ना गीला हो गया है, पत पता हो गया ये, है ना अंशु? और ये दोनों भी आ रखे हैं हमारे साथ, इनको घर पे रहना नहीं लगता। और हमारी मुर्गी ना सामने वाले दूसरे कमरे में बांसने पे लगी हुई है, जोर जोर से कुकड़ू करी है। दिन ठंडा हुआ रहता है ज़्यादा, गाय भैंस पानी ज़्यादा तो नहीं पीते हैं, लेकिन पिलाना ज़रूरी होता है, है ना। आज तो हमारे बैल भी घर पे ही हैं क्योंकि सुबह से बारिश हो रही थी, खेतों में भी नहीं गए, नहीं तो आज हमारा लास्ट रह गया था हल लगाने के लिए। आज के बाद इनकी छुट्टी हो जाती, उसके बाद ये सीधा ना जब बीज बोने के टाइम पे ये जाते खेतों में। लेकिन आज तो हमारा लल्लू प्रसाद घर ही रह गया, थक मिट जाएगी आज इनकी ना, एक दिन रेस्ट के बाद। तो ये ना मारने के लिए आते हैं मुझे। और यहाँ हमारी छोटी वाली भैंस को रगड़ाहट हो गया पानी पीने के लिए। गौशाला के अंदर भाभी ने कल जंगलों से लाया हुआ ये बांज वाले हरे पत्तेदार घास भी एक सामने रखा हुआ है। आज बांज वाली घास की कटाई से छुट्टी भी है, कल बांज खुला था तो आज बंद है। हर तीसरे दिन ये घास हमारे गांव के जंगलों में कटता है। और अब देखिए भैंस को तो एक बाल्टी पानी पिला दिया है, बाकी एक बाल्टी और लेके अंशी, तो अंशी की ड्यूटी लगा रखी है मैंने आज पानी सारने के। हमारी गौशाला के बगल पे ही एक छोटा सा कमरा है, इस कमरे में हमारी मुर्गियाँ रहती है। तो हमने तीन मुर्गियाँ पाल रखी है और आजकल हमारी मुर्गियाँ अंडा भी नहीं दे रही, पता नहीं क्या हो गया इनको। आजकल काफ़ी ठंड भी बढ़ गई है, शायद इस वजह से इन्होंने अंडा देना बंद कर दिया है। और अभी माँ ने इनको दाना दे रखा है, वो भी चावल का। सामने वाली कटोरी में इनके लिए घर से भात बना कर ला रखा था, तो वो भी इन्होंने सब चट कर दिया है। और माँ ने इनके नीचे देखिए गर्माहट लाने के लिए ये पिरुल डाल रखी है। बारिश बंद होने के बाद सामने पहाड़ों के नज़ारे काफ़ी निखर कर खूबसूरत नज़र आने लग गए हैं और हरी भरी पहाड़ियाँ भी सुंदर सुंदर दिखाई दे रही है। नीचे की तरफ हमने ये बांस के कच्चे झेड़े रखे हुए हैं, तो इनमें से कुछ झेड़े पुराने हैं, तो अभी माँ देखिए इन्हें ना घर ले जा रही है आग जलाने के लिए। तो तीन चार महीने तो हो ही गए हैं हमारे गांव में जंगलों में बांस खुले हुए, तो ये झेड़े पहले के हैं, तो ये अच्छे से सूख गए हैं और अब आग जलाने के काम में आ रहे हैं आजकल। पानी पिलाने के बाद माँ ने बैलों और भैंसों को सूखे न्यार वाला घास भी डाल दिया है। अब ये इस घास को मजे से खाते रहेंगे एक दो घंटे तक।
हमारे गौशाला के नीचे वाले साइड देखिए काफ़ी बड़े बड़े बिच्छू घास के पौधे हो रखे हैं। इस घास से पहाड़ी स्पेशल कापली बनाई जाती है जो कि खाने में बड़ी टेस्टी लगती है। तो चलिए जी किसी दिन इसी बिच्छू घास का साग भी बनाएंगे। और बारिश होने के बाद ये पौधे ना अच्छे से धुल गए हैं और इसके कांटे देखिए बिल्कुल सफ़ेद सफ़ेद दिखाई दे रहे हैं। बड़े भयंकर होते हैं ये कांटे, अगर स्किन पे लगे ना बड़ी झंझनाहट होती है इन कांटों से। हमारी वाली गौशाला के बगल पे जो ये गेहूं के बड़े बड़े खेत आपको नज़र आ रहे हैं, ये खेत भी हमारे ही हैं। इस साल बाबा जी और ने इन खेतों में देसी गेहूं बो रखे हैं। ये गेहूं देखिए, इनका चिलो जो होता है ना वो थोड़ा छोटा सा होता है, बाकी जो इनकी बाल होती है वो काफ़ी मोटी और लंबी होती है। और साथ साथ में इनमें देखिए सरसों भी बो रखा है। सरसों के पौधों में फ्लावरिंग पूरी तरह से ख़त्म हो गई है और बीज और साथ में पूरी तरीके से फलियां भी आ गई है। अब धीरे धीरे करके सरसों की फसल भी पकने लग जाती है पहाड़ों में। और एक चीज़ और हो रखा है यहाँ गेहूं के साथ साथ, ये देखिए ये है बथुआ। इस बथुए की ना ड्राई सूखी सब्जी बनती है जो कि काफ़ी टेस्टी होती है खाने में। शहरों में तो लोग इस बथुए को ना खरीद के लाते हैं और हमारे पहाड़ों में ये फ्री में मिलता है खेतों में। अभी बारिश पूरी तरह बंद हो गई है और सामने आसपास की पहाड़ियों पे जो कोहरा लगा हुआ था वो भी छटने लग गया है धीरे धीरे। बाकी जो ऊपर आपको खूबसूरत सा गांव दिखाई दे रहा होगा, इस गांव का नाम है ऐठी और ये बहुत ही बड़ा गांव है। गांव के नीचे तरफ देखिए सीढ़ी नुमा ढलानदार खेत है। इन खेतों में आजकल हल लगाया जा रहा है और इन खेतों में अब कुछ टाइम बाद झंगोरा और कोदा बोया जाता है। और नीचे जो आपको ये गांव दिखाई दे रहा है, इस गांव का नाम है मैरा और ये मेरे ताई जी का गांव है। बाकी गांव के चारों तरफ खूबसूरत से गेहूं के हरे भरे खेत सुंदर नजर आ रहे हैं। सामने वाले साइड से अभी बादल छटने लग गए हैं और बादल छटने की वजह से धूप की किरणें हल्की अभी निकलने लगी है और धूप निकलने के बाद ना थोड़ा सा गर्माहट जैसा लग रहा है। नीचे पे मेरा मायका वाला घर है जो कि यहाँ से कुछ ऐसा दिखता है। बाकी हमारे नए वाले घर से मेरा गांव रौली थोड़ा सा भी नज़र नहीं आता क्योंकि सामने पे जो ये बांस के पेड़ हैं इनकी वजह से ना कुछ भी दिखाई नहीं देता। अगर ये पेड़ कट जाए तो मेरा गांव भी यहाँ से अच्छे से दिखाई देने लगेगा। बाकी हमारा जो पड़ोस का गांव है वो है बगवाड़ी और इसी गांव से हमने बारहवीं तक की पढ़ाई पूरी की है अपनी। और ठीक ऊपर जो आपको हरे भरे गेहूं के खेतों के बीच गांव नज़र आ रहा है, इस गांव का नाम है घूरी और काफ़ी सुंदर सा गांव है ये, ज़्यादा बड़ा तो नहीं है, छोटा सा ही है। और इसी गांव के बगल पे है पातल गांव है। इस गांव में कम से कम पंद्रह बीस परिवार रहते हैं। और इस गांव के बगल पे है रणगांव और ये तो काफ़ी बड़ा गांव है हमारे एरिया का। और साथ साथ में जो लास्ट में गांव दिख रहा है आपको ऊपर की तरफ, ये गांव का नाम है सुंदर।
ये गांव बहुत ही ठंडा है, यहाँ इतनी ठंड लगती है। बाकी जब यहाँ कभी भी बर्फ़ पड़ती है ना तो पिघलती नहीं है दो तीन महीने तक। इस गांव के नीचे पे भी एक गांव है, इसका नाम है पलान और साथ में यहाँ पे इरदार भी है एक गांव। और यहाँ नीचे पे ये जो छोटा सा गांव है, ये गांव है डोरिया। और इस गांव में गेहूं की खेती देखिए काफ़ी सुंदर नज़र आ रही है, पूरे खेत सीढ़ी नुमा है भाई।
अभी शाम के पाँच बज रहे हैं और हमारे घर पे ये प्यारा सा डॉगी आ रखा है। ये नीचे बांदड़े गांव का है और कभी हमारा भी ऐसा डॉगी हुआ करता था, उसका नाम शेरू था। पिछले दो साल पहले उसको यही हमारे आंगन में बाघ ने मार दिया था। उसके बाद हमने कभी भी कोई भी कुत्ता नहीं रखा। और ये देखिए, ये प्यारा सा डॉगी रोज आ जाता है हमारे घर पे। बाकी अभी देखिए मम्मी बर्तन धोने पे लगी हुई है, माँ को तो ठंड भी नहीं लग रही भाई।
शाम की गर्मा गर्म चाय पीने के बाद अभी देखिए मैं अपने गेहूं के खेतों के साइड पे आ रखी हूँ हरी घास निकालने के लिए। तो माँ ने तो ऑर्डर दे दिया कि घास लेके आए कहीं से भी, तो मैं ज़्यादा दूर तो नहीं गई, अपने घर के बगल पे ही आ रखी हूँ। सामने पे ही हमारा घर है और इस साइड ना हमारे तीन चार गेहूं के खेत है। इन खेतों में वाली घास और एक बेल वाली घास होती है, जैसे मसूर की दाल होती है ना, उसी तरीके के पौधे होते हैं इस घास के भी। इस घास को कूर बोलते हैं हमारी पहाड़ी लैंग्वेज में। इस पे देखिए सफेद सफेद छोटे छोटे फूल भी खिले हुए हैं। बाकी इस घास का न्यार गाय भैंसों के लिए बड़ा अच्छा होता है, काफ़ी दूध भी देते हैं। इस घास को उबालने के बाद कल सुबह माँ जब न्यार करने के लिए गौशाला जाएगी उस टाइम पे ले जाएंगे। और सामने देखिए इतनी ज़्यादा बारिश आने लग गई है और ठंड इतनी कड़ाके की लग रही है ना, बहुत तेज़ हवाएं चलने पे लगी हुई है अभी। और मेरे सामने नीचे साइड देखिए इस मेलों के पेड़ पे काफ़ी सारे फूल खिलने लग गए हैं। दो तीन दिन अच्छी धूप लगने के बाद थोड़ी सी गर्मी हो गई थी और गर्म होते ही इन पेड़ों में देखिए फूल खिलने लग गए हैं। जब ये फूल पूरी तरीके से खिल जाएंगे तब ये पूरा पेड़ सफेद सफेद सा हो जाएगा और काफ़ी सुंदर सा दिखने लगेगा। तो चलिए जी अब यहाँ से थोड़ा सा घास निकाल लेंगे जितना हमें चाहिए। और अंशु ने देखिए इतनी बड़ी दराती ला रखी है घर से, जैसे कि बांस काटने के लिए है। बांस काटने जा रहा है क्या घास काटने? ये नानी नहीं दी ये दराती।
ये ऐसे।
आज के लिए मुझे जितनी घास चाहिए थी उतनी मैंने खेतों से निकाल ली है। अभी देखिए थैली साइड साइड से तेज बारिश आ गई है और मेरा जैकेट के ऊपर भी बारिश की बूंदें कुछ ऐसे पड़ने लगी है। तो चलिए दोस्तों इसी के साथ आज के वीडियो को यहीं पे एंड कर देते हैं। होप कि आपको मेरा आज का ब्लॉग पसंद आया होगा। थोड़े से भी पसंद आया तो लाइक शेयर कमेंट्स करें। चैनल पर नहीं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। आप लोग मेरी वीडियोस देखते हैं लेकिन चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते, तो आपसे रिक्वेस्ट है चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें ताकि एक मोटिवेशन मिले कि आगे भी मैं ऐसी वीडियोस बनाती रहूं। तो चलिए जी आपके सपोर्ट की मुझे बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, तो आप लोग अपना सपोर्ट और प्यार यूं ही आगे भी बनाए रखें मेरे साथ। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट अच्छे से वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय। जय देवभूमि उत्तराखंड।